किसान भाईयों आज हम प्री एक्सर फंगी साइट के बारे में बात करेंगे प्री एक्सर फंगी साइट की क्रॉप इस्प्रे से ले करके इसकी पैकिंग एंप्राइस तक पूरा जानकारी बताने वाले हैं और वीडियो के अंत में आपको प्री एक्सर फंगी साइट की तीन बहतरीन लाब भी बताने वाला हूँ इसलिए वीडियो को अन्त तक जरूर देखे जानकारी पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके सेयर कीजिए जिससे कि दुसरे किसान भाईयों को भी लाब मिल सके चैनल पर नए आए हैं वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी सस्क्राइब करके बैर वाले घंटे को जरूर दबा दीजिए क्योंकि हम खेती से सम्मंदी सभी दवाईयों की A to J जानकारी लाते रहते हैं तो किसान भाईयों चलिए शुरू करते हैं किसान भाईयों प्री एक्सर फंगी साइड B.S.F. कमपनी का आता है और इसका जो केमिकल अनकोंपोजिशन है इसमें फ्लूकसा पैरोकसेट 167 ग्राम प्रती लीटर इसी के साथ पैरा क्लोस्ट्रोबिन 333 ग्राम प्रती लीटर जो की SC फार्मूलेशन में आता है SC याना सस्पेंशन कोंसे टेट होता है जो की आपको सफेद रंग के गाढ़े लिक्वीट फार्मों में देखने को मिलेगा अब जाल लेते हैं प्री एक्सर फंगी साइड की काम करने का तरीका क्या है या किस तरीके से फंगस को नियंतरन करता है तो प्री एक्सर फंगी साइड में दो क्यमिकल का कॉंबिनिशन है इसलिए या फंगस को दोहरी तरीके से नियंतरन करता है इसमें जो फ्लूकसा पैरोक्सेट है यह पाराजोर कारबाकसामाईट गुरूप का एक ब्रोट इस्पेक्टर मा फंगिसाइट है जो की कोंटेक्ट तरीके से काम करता है यह फंगस के अंदर जाकर सक्सीनेट डी हाइड्रोजन एंजाइम को बाधित करके फंगस के विकास को बन कर देता है जिससे की जो फंगस है यह जल से जल नियंतरन हो जाता है इसी के साथ जो पैराकलोस्ट्रोबिन है यह इस्टोबिलिरियन गुरूप का एक ब्रोट इस्पेक्टर मा फंगिसाइट है जो की यह सिस्टमिक तरीके से काम करता है पैरा क्लोश टोबिन प्रिवेंटी और क्यूरेटू दोनों तरीके से काम करता है प्रिवेंटू याने कि यदि आप फंगस आने से पहले इस्प्रे कर देंगे तो यह आपके फसल पर फंगस को आने ही ने देगा और फंगस आने के बाद इस्प्रे करेंगे तो यह फंगस को से निचले साइट फंगस बने हुए हैं और वहां तक हमारा इस्प्रे नहीं पहुच पाता है तो भी यह उन फंगस को बहुत ही अच्छी तरीके से नियंतरण कर लेता है जो पैरा क्लोश टोबिन है यह फंगस की माइक्रो काइंडरिया में इलेक्टरान के इस्तांतरण को र अब जान लेते हैं प्रिएक्सर फंगसाइड कोन कून से फंगस को नियंतरन करता है तो प्रिएक्सर फंगसाइड मुख्यरूप से लेड बलाइड और यपनौन ब्लाइड याने कि अगेती जुल्षा और पच्छेती जुल्षा को नियंतरन करता है इसके अलावा इस्प्रोड़ टीटिया लीप पोड अल्टेन्या लीप इसपॉर्ट और पाउडी मिल्डियू जैसे फंगस को नियंतरन करता है किसान भागयों इसकी क्रॉप इस्प्रे की बात करें तो प्री एक्सर फंगी साइट को ब्याश्ट रिजल के लिए प्रती एकर 80 ml 200 लीटर पानी में मिलाकर के इस्प्रे करना चाहिए और प्रती पंप 8 ml 15 लीटर पानी में मिलाकर के इस्प्रे करना चाहिए किसान भाइयों 20 लीटर वाले पंप के लिए आपको 10 ml प्री एक्सर फंगी साइट को लेना चाहिए प्रियक्सर फंगिसाइट की रेन फास्टेनेस 20 मिनट का होता है इसको इस्प्रे करने के बाद 20 मिनट के बाद चाहे जितने भी बारिस हो जाती है फिर भी इसका रिजल आपको 100 पसंद देखने को मिलेगा क्योंकि इसकी जो रेन फास्टेनेस है यह 20 मिनट का है यह 20 मिनट के अंदर फसल और फंगस के उपर पूरी तरीके से अपना प्रोभाव दिखा देता है किसान भायों प्रियक्सर फंगी साइट की रेसीडियल एक्टिविटी पंदरा से सतरा दिन की होती है इसको इस्प्रे करने के बाद यह हमारे फसलों पर 15-17 दिनों तक काम करता है 15-17 दिनो तक fungus को नियंतरन करके रखता है जो pre-exor fungicide है इसको इस प्रे करने के बाद इसका रिजल हमें दो से तिन दिन के बाद देखने को मिल जाता है तो किसान भाईयों अब बात कर लेते हैं combination and stage की बाद तो pre-exor fungicide को आप फसल की किसी भी stage पर इस्प्रे कर सकते हैं इससे आपको कोई भी side effect देखने को नहीं मिलेगा साथ ही combination की बात करें तो इसे आप दूसरे fungicide insecticide plus tonic तीनों के साथ combination कर सकते हैं इससे आपको अच्छा रिजल लेना है तो tonic के साथ इस्प्रे न कर हैं और इसे आप NPK का जो भूलन सिलकात आते हैं इनके साथ आपको बिल्कुल भी combination नहीं करना है तो आप जान लेते हैं प्रियक्सर फंगिसाइट की तीन बहतरीन लाब तो प्रियक्सर फंगिसाइट एक साथ कई सारे फंगस को नेंतरन करता है और इसे यदि आप प्रिव सकता हैं तो यह तुरंद काम करना चालू कर देता है और मैं फंगस को लंबे समय तक आने नहीं देता है इसके अरवा जर्षल की क्वालिटी को को इंक्रीस करती है तो किसान भागयों यह था कि प्रियक्सर फंगिसाइट की तीन LEAG अनत में जाल लेते हैं इसकी पैकिस क्या है तो प्रियक्सर फंगी साइट की एक सो बीस एमेल का जो पेकिंग है यह एक हजार पचास उपे के लगबग में मिल जाता है यह आपके तरफ कितने प्राइस पर अवलेबल है हमें कमेंड करके जरूर बताएए साथ ही साथ जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज्याद